हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? A very hearty welcome to this mind blowing platform PhysicsWallah। My name is Nupur Sharma. बच्चों आज हम लोग करने वाले हैं एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी पोएम जिसका नाम है the ball. The ball है बच्चों एक बॉल के बारे में, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा है एक बॉल, लेकिन बच्चों इसके पीछे का जो मीनिंग है वो बहुत ज़्यादा डीप है। नाम जितना सिंपल है, जितना पढ़ने में ये सिंपल लगेगा उतना ही ज़्यादा इसका मेटाफोरिक या फिर सिंबॉलिक मीनिंग है। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करते हैं। कुछ ऐसी पोएम्स होती है ना बच्चों जिसका मीनिंग जो है, जो उसका लिटरल मीनिंग होता है दैट इज वेरी सिंपल, उसका हमें सिंबॉलिक और मेटाफोरिक मीनिंग जो है वो पढ़ना है, जिसे रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोएम्स में होता है, वैसा ही आज इस पोएम में भी हमें देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम लोग पोएट का नाम जान लेते हैं। पोएट का नाम है बच्चों जॉन बेरीमैन। जॉन बेरीमैन ने ये पोएम लिखी है। बच्चे मुझसे पूछते हैं क्या पोएट का नाम इंपॉर्टेंट है? Yes, it is very important. ठीक है, पोएट के बारे में पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। पोएट का नाम तो आपको याद ही रहना चाहिए क्योंकि आरटीसी आ सकता है, रेफरेंस टू कंटेक्स्ट आ सकता है, उसमें आपको बहुत ही सिंपली पूछ लिया जाता है पोएट का नाम। अब ये जो जॉन बेरीमैन है उसने क्या किया है? जॉन बेरीमैन ने बहुत ही ज्यादा स्मार्टली एक द बॉल को यूज किया। ठीक है, द बॉल एक छोटे से वर्ड को यूज किया और उसके पीछे का बहुत ही एक डीप मीनिंग जो एक्चुअली में हमारी लाइफ का एक बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यू है वो हमें सिखा दिया। क्या लिखा है उन्होंने? A boy loses a ball, he is very upset. A ball doesn't cost much, nor it is difficult to buy another ball. Why then is the boy so upset? वो पूछ रहे हैं एक लड़का अपना बॉल खो देता है, अपनी बॉल खोने के बाद क्या होता है, वो बहुत ज्यादा अपसेट हो जाता है, बहुत ज्यादा उदास हो जाता है। बॉल की कीमत ज्यादा नहीं है, ना ही बॉल को खरीदना इतना मुश्किल है। ठीक है, ज्यादा बॉल बहुत सस्ती होती है और हर जगह मिल जाती है, कहीं से भी आप लोग खरीद सकते हो। फिर भी वो लड़का उदास क्यों है, इस पोएम को हम लोग फाइंड आउट करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे उसके लॉस को, इसके लॉस को समझने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि लड़का क्या सीख रहा है। ठीक है, इस बॉल को खोकर उसने क्या सीखा। ठीक है, पहले तो हम लोग पोएम को थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं, उसके बाद हम बाकी की चीजों पर फोकस करेंगे। What is the boy now who has lost his ball? What, what is he to do? I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over there, there it is in the water. वो कहते हैं what is the boy now? What is the boy now? यानी कि लड़का अब क्या है, लड़का अब क्या है का मतलब है कि अब क्या हुआ उसको जिसने अपनी बॉल को खो दिया है। What, what is he to do? क्या, क्या करेगा वो? वो कहता है, पोएट क्या कहते हैं, I saw it go, मैंने उसे जाते हुए देखा। इस पूरी एंटायर पोएम में आपको ऐसा लगेगा कि पोएट कहीं खड़े होकर लड़के को ऑब्जर्व कर रहा है, उसकी सारी चीजों को ऑब्जर्व कर रहा है। वो कहता है कि मैंने उसे जाते हुए देखा, किसे? बॉल को। Merrily bouncing down the street, merrily का मतलब बहुत ही खुशी से, डांसिंग डाउन द स्ट्रीट, ठीक है, वो जो है बाउंसिंग, बाउंसिंग का मतलब होता है ऐसे कूदते हुए, टप्पे खाते हुए वो जा रही थी।
गेंद टप्पे खाते हुए जा रही थी डाउन द स्ट्रीट, स्ट्रीट के को क्रॉस करते हुए, और फिर मेरिली बहुत ही खुशी से नाचते हुए बॉल जो है चली जाती है पानी में। बॉल देखा ना कैसे टप्पे खाते हुए जाती है, तो बॉल को ऐसा लग रहा था जैसे बॉल बड़ी खुशी खुशी जा रही है। ओह there it is in the water, कहाँ चली जाती है? पानी में। ठीक है, बॉल जो है वो पानी में चली गई। No use to say oh there are other balls, कहते हैं कि कहने की जरूरत नहीं है कि ओ देयर आर अदर बॉल्स। बच्चे से बिल्कुल मत कहो कि अरे और भी बॉल्स आ जाएंगी, मत कहो उससे। क्यों मत कहो, अभी हम लोग समझेंगे। And ultimate shaking grief fixes the boy. एक ultimate shaking grief, ultimate shaking grief का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा दुख। ग्रीफ का मतलब हो गया दुख, जो है वो क्या होता है, fixes the boy. Fixes the boy यानी लड़के को जकड़ लेता है, दुख उस लड़के को जकड़ लेता है। एज ही स्टैंड्स रिजिड, जब वो खड़ा है रिजिड, रिजिड यानी बिना हिले, बिना हिले खड़ा है, बिल्कुल ऐसे हो गया जैसे कि हम लोग हो जाते हैं, हमारा बहुत बड़ा कोई लॉस हो जाता है, हमें शॉक में जब हम हो जाते हैं, जब हम लोग स्टार्टल हो जाते हैं, शॉक्ड हो जाते हैं, तो हम बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं। फिर ट्रेम्बलिंग, वो कांप रहा है, स्टीयरिंग डाउन यानी कि घूर रहा है, कहाँ घूर रहा है, all his young days into the harbour where, उसके सारे यंग डेज, यंग डेज यहाँ मतलब है उसके चाइल्डहुड डेज, याद कर रहा है अपने सारे चाइल्डहुड डेज को। Into the harbour, into the harbour, harbour का मतलब है बेटा पोर्ट, ये जो पोर्ट जहां सारी शिप्स जो हैं वो खड़ी होती हैं, वहां वो याद करे कि मेरे सारे बचपन के दिन मैंने यहीं बिताए थे। वेयर हिज बॉल वेंट, कहने का मतलब है उस बच्चे ने उस बॉल के साथ बहुत सारे दिन जो है वो स्पेंड किए होंगे, उसी हार्बर में वो खेलता होगा उस बॉल के साथ, और वो बॉल वहीं चली गई है, बॉल जो है उसकी जा चुकी है। I would not intrude on him, poet कह रहा है कि मैं इंट्रूड नहीं करूंगा, मैं इंटरफेयर नहीं करूंगा, मैं उसे कुछ नहीं कहूंगा, मैं उस बच्चे को टोकूंगा नहीं, बिल्कुल नहीं टोकूंगा, मैं उसे क्या नहीं कहूंगा, a dime another ball is worthless. मैं कहूंगा एक डाइम, डाइम यानी जरा सा एक छोटा सा पैसा, या फिर दूसरी बॉल उसके लिए वर्थलेस है, वर्थलेस यानी कि कोई कीमत नहीं है उसकी। Now he senses first responsibility, अब वो पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी फील कर रहा है। बच्चों बॉल वो क्यों कह रहा है, पोएट कह रहा है कि मैं उसे ये नहीं कहूंगा कि बॉल का क्या है यार, बॉल तो सस्ती सी है, ठीक है, ये तो बॉल, दूसरी बॉल उसके लिए वर्थलेस है। क्यों है वर्थलेस? क्योंकि बच्चों एक होता है अ बॉल और एक होता है द बॉल। आपने आर्टिकल्स पढ़े हैं, आर्टिकल में आपको अ और द के बीच में डिफरेंस पता है। अ होता है इंडेफिनिट आर्टिकल, द होता है डेफिनेट आर्टिकल। ये उसके लिए अ बॉल नहीं है, अ बॉल का मतलब कोई साधारण सी कोई भी एक बॉल नहीं है, उसके लिए ये द बॉल है, एक डेफिनेट बॉल है, एक वो बॉल है जो उसके दिल के बहुत करीब थी, एक स्पेसिफिक बॉल है।
समझ सकते हो आप लोग, आपकी लाइफ में कोई ऐसी चीज होगी जिसे अगर आपने खो दिया तो आपको उसके लिए बहुत दुख होगा। आपके करीब क्या हो सकता है आजकल? सबसे ज़्यादा करीब हमारे से हमारा फ़ोन ही होता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा हम अपने करीब हम अपने मोबाइल फ़ोन के होते हैं। अब अगर मोबाइल फ़ोन हमारा भगवान ना करे कि कहीं खो जाए, ठीक है, खो जाएगा तो आप क्या करेंगे? अगर आपसे कोई कहे तो क्या हो गया, दूसरा फ़ोन ले लेना, तो आप क्या कहोगे? अरे भाई ये फ़ोन तो इतनी मुश्किल से मिला था, इतना ज़्यादा पेरेंट्स के सामने गिड़गिड़ाए तो जाके ये फ़ोन मिला। दूसरा, इस फ़ोन के साथ मेरी बहुत मेमोरीज जुड़ी हैं, ठीक है, इसमें मेरी बहुत सारी फ़ोटोज़ स्टोर थी, बहुत सारी चीज़ें थी, मैं इसे यहाँ लेके गया था, वहाँ लेके गया था, पिकनिक पे लेके गया था, बड़ी अच्छी अच्छी मेमोरीज हैं। तो वो फ़ोन, दूसरा फ़ोन खरीद लोगे भी ना तो भी आपको वो वाला सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी जो आपको उस फ़ोन से मिली थी। या फिर और भी कोई चीज़, या कोई person, not only something, someone, कोई भी आपका दोस्त आपसे दूर चला जाता है जिससे आप बहुत ज़्यादा क्लोज थे, अगर वो दूर चला गया दोस्त, आप दूसरा फ्रेंड भी बना लेते हो तो शायद आपको उसके साथ वो कंफर्ट जो है वो ना मिले जो आपको अपने उस फ्रेंड के साथ मिलता था। यानी कि जीवन में इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हमसे दूर हो जाती हैं जिन्हें रिप्लेस नहीं कर सकते, दे आर इररिप्लेसेबल, इररिप्लेसेबल है वो, ठीक है। ही सेंसेस फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो पहली बार रिस्पॉन्सिबिलिटी का अनुभव करता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब क्या है? जब कोई चीज कोई पर्सन खोता है, खोने के बाद उसे क्या होता है, किस चीज का एहसास होता है। ये जो पूरी की पूरी पोयम है दैट इज अबाउट लॉस, ये लॉस के बारे में ही है बच्चों। ये है लॉस को कोप अप करने के बारे में कि कोई चीज़ खो जाती है और खोने के बाद हम उसके साथ कोप अप कैसे करते हैं, हम उसको कैसे बर्दाश्त करते हैं, उसके बारे में है। ये वो सीख रहा है। यहाँ वो फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करता है कि कैसे कोई चीज़ खोई और कैसे मुझे उसके साथ कोप अप करना है। In a world of possessions people will take balls, balls will be lost always little boy. In a world of possessions, बहुत ही सिंपल सी लाइन है in a world of possessions, पर इसका मतलब पता है आपको? हम जिस दुनिया में रहते हैं हम अपने आप को पोजेशंस, अ, से ही घेरे हुए रखते हैं। पोजेशंस यानी कि जो चीज़ें हमारी अपनी हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं, अ, मेरी, मेरा घर है, मेरे पास ये वाली कार है, मेरे पास ये वाला फ़ोन है। हम एक पर्सन को डिफाइन ही ऐसे करते हैं, ठीक है। हम कहेंगे उसके पास ना एक बड़ा सा बंगलो है, उसके पास दो तीन कार्स हैं, उसके पास आईफोन है, ठीक है, तो ये वो पोजेशंस है उसकी। दूसरा पर्सन है, उसके पास एक छोटा सा घर है, छोटा सा फ़ोन है, ठीक है, एक ही गाड़ी है, गाड़ी भी नहीं है, स्कूटर है उसके पास। तो हमने पर्सन को डिफाइन ही पोजेशन से कर रखा है। मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड है ना, तो एक मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में चीजें तो आपसे जाती रहेंगी दूर। वो कह रहा है, पोएट कह रहा है, पीपल विल टेक बॉल्स, लोग तुमसे छीन लेंगे तुम्हारी बॉल्स, बॉल्स यानी तुम्हारी प्रेशियस थिंग्स, वो चीजें जिनसे तुम प्यार करते हो, वो लोग जो जिनसे तुम प्यार करते हो, वो छीन ली जाएंगी, ठीक है, वो तुमसे छीन ली जाएंगी। They will be lost always, वो हमेशा गुम हो जाएंगी, वो लूज कर दोगे तुम उन्हें। And no one buys a ball back, कोई भी तुम्हें तुम्हारी बॉल वापस लेकर नहीं देगा। बॉल का मतलब है बच्चों यहाँ मेमोरीज, मेमोरीज तुम्हें वापस नहीं लेके दे सकता, वो तुम्हें रिप्लेस कर सकता है किसी चीज़ को, लेकिन उसमें वो वाला मज़ा नहीं होगा। मेमोरीज को कोई नहीं खरीद सकता। क्यों? क्योंकि मनी इज एक्सटर्नल। बच्चों ये लाइन यहाँ पर देखो, ऐसी छोटी छोटी सी लाइन है पर इनका इतना डीप मीनिंग है। मनी इज एक्सटर्नल, यहाँ एक लाइन यूज की गई है। मनी इज एक्सटर्नल का मतलब क्या है बच्चों? देखो आपने नाउन्स पढ़े हैं, नाउन्स में आपने दो तरह के नाउन्स पढ़े होंगे, एक होते हैं एब्स्ट्रैक्ट और एक होते हैं कॉन्क्रीट। एब्स्ट्रैक्ट होते हैं जिन्हें हम लोग देख नहीं सकते, छू नहीं सकते। कंक्रीट होते हैं जिन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, जैसे कि कोई चेयर, जैसे कि कोई फोन, जैसे कि कोई बॉल, कोई भी चीज़ है, ये पेन, इन्हें हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, ठीक है, सॉरी देख सकते हैं, सब चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन एब्स्ट्रैक्ट क्या होती है? एब्स्ट्रैक्ट को ना ही हम देख सकते हैं ना ही छू सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट हो गए जैसे कि इमोशंस। इमोशंस किस तरह के इमोशंस? जैसे कि लव, हेट्रेड, फीलिंग्स, ठीक है, मेमोरीज, ये सब चीजें जो है ना, ये सब चीजें क्या है? एब्स्ट्रैक्ट हैं। मनी जो है वो एब्स्ट्रैक्ट चीजों को नहीं खरीद सकता, मनी सिर्फ कंक्रीट चीजों को खरीद सकता है। पैसा बाहरी है तो बाहरी चीजों को ही खरीद सकता है, वो मेमोरीज नहीं खरीद सकता। आपने जो दिन बिताए हैं, जो आपका फीलिंग्स थी, जो आपका प्यार था, जो आपकी उसके साथ जो भी आपने यादें थी, वो नहीं खरीद सकता। तभी यहाँ लिखा है money is external, he is learning well behind his desperate eyes. हमने देखा ना यहाँ कुछ सीख रहा है लड़का, लड़का क्या सीख रहा है? अपनी डेस्परेट आंखों के पीछे। डेस्परेट यानी बेकरार है उसकी आंखें दोबारा से उस बॉल को देखने के लिए, बहुत डेस्परेट है वो, वो सीख रहा है the epistemology of loss. Epistemology यानी द थियोरी ऑफ लॉस। वो पूरी की पूरी थ्योरी सीख रहा है कि लॉस क्या होता है, लॉस के बाद क्या करना होता है, ग्रो अप कैसे करना होता है, ट्रांसफॉर्मेशन कैसे करनी है, वो ये सब सीख रहा है। हाउ टू स्टैंड अप, खड़ा होना सीख रहा है वो। सबसे पहले सीखेगा कि लॉस क्या होता है, फिर सीखेगा कि लॉस होने के बाद मुझे खड़ा कैसे होना है दोबारा से। Knowing what every man must one know and most know many days how to stand up. जो क्या कहते हैं नोइंग, वो उसे जानना है जो हर आदमी को एक दिन जानना पड़ता है, जो सभी को एक दिन पता चल जाता है। क्या पता चल जाता है कि चीज़ें कैसे खो जाती हैं। अभी बच्चों हमने देखा कि हमने बहुत डिफिकल्ट टाइम्स देखे, सारा मैनकाइंड, पूरी मैनकाइंड ने एक बहुत ही बुरा टाइम देखा, दैट वाज कोविड नाइनटीन। कोविड नाइनटीन में लोगों ने बहुत कुछ खोया, लोगों की बॉल्स खो गई। बॉल्स का मतलब यानी कि लोगों की वैल्यूएबल चीज़ें या फिर वैल्यूएबल पर्सन्स जो है वो खो गए। कई लोगों की जॉब्स चली गई, जॉब्स चली गई तो वो, अ, जो भी उनके पास कम लग्जरीज थी वो सब उनकी जो है वो दूर हो गई उनसे। कई ऐसे लोग थे जिन्होंने, जिन्हें वो बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, जिन लोगों को, वो लोग भी उनसे दूर हो गए। तो क्या सबके सब सैड हो गए, डिप्रेशन में चले गए? नहीं, सबने खड़ा होना सीखा, स्टैंड अप करना सीखा, ट्रांसफॉर्मेशन सीखा, बचपन से ही बच्चों को ये सिखा देना चाहिए कि लॉस क्या होता है, लॉस के बाद आपको स्टैंड अप कैसे करना है, आपको ट्रांसफॉर्म कैसे करना है, अपने आप को बदलना कैसे है। क्यों? क्योंकि लाइफ में ये चीज़ें होती रहती हैं। आप चीज़ें जो हैं वो लॉस तो होता रहेगा, आपको कोप अप करना, उसके साथ सीखना है, ठीक है। देखो बच्चों, ये जो यहाँ की इसकी थीम है, थीम ही यही है। The poem deals with the theme of loss and its acceptance. Acceptance, loss और acceptance, acceptance यानी accept करना। लॉस तो हो गया लेकिन उसे एक्सेप्ट भी तो करना पड़ेगा कि हाँ भाई अब हो गया, लॉस हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या है इसकी इमेजरी है यहाँ पर, टोन कैसी है इस पोएम की, टोन को हम लोग समझ लेते हैं। टोन यहाँ पर सॉम्बर और स्टोइक है। सॉम्बर यानी कि काफी डल है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डल है। पोएम जो है यहाँ पर बॉल की इमेज यूज की गई है। बॉल की इमेजरी से वो रिफ्लेक्ट करना चाहते हैं the nature of loss and acceptance. Nature, ये प्रकृति का नियम है, it's nature's rule, it's nature's principle that you are going to lose the things but you have to accept it. यहाँ पर इसका देख लेते हैं हम लोग short summary. The poem describes the sorrow of a boy. Poem जो है वो डिस्क्राइब करता है एक लड़के का सॉरो, यानी कि उसका दुख जब वो किसी चीज को खो देता है, जब वो अपनी बॉल को खो देता है। He comes across the concept of loss and its acceptance. उसे ये कंसेप्ट समझ में आता है लॉस एंड एक्सेप्टेंस का। A man is forced to do things he doesn't want to do. भाई एक आदमी जो है ना उसे वो सब चीजें करनी पड़ती है जो वो नहीं करना चाहता। कोई भी पर्सन कोई खोना चाहेगा क्या किसी चीज को या किसी पर्सन को? नहीं। क्या उसके बाद वो जीना चाहेगा? नहीं, पर उसे ऐसा करना पड़ता ही। He has to do it, he have to give up. हमें गिव अप करनी पड़ती हैं ऐसी चीजें जिन्हें हम बहुत पसंद करते हैं। इसके बावजूद हमें we have to remain strong and we have to continue. हमें इसके बाद भी स्ट्रांग रहना पड़ेगा, कंटिन्यू रहना पड़ेगा। इस बच्चे के बारे में सोचो, इस बच्चे की प्लाइट सोचो, उसकी प्यारी बॉल उससे दूर चली गई है जिसके साथ उसने अपने सारे बचपन के दिन बिताए हैं। ये बॉल रिप्रेजेंट कर रही है उसके सारे चाइल्डहुड डेज को। वो जा चुकी है, वो गिर गई है, अब उसे दोबारा नहीं मिलेगी। तो उसका क्या मन कर रहा होगा, अरे बस I should curl up and die, बस मैं ऐसे बस मर जाऊं, मैं मतलब मैं नहीं रहना चाहता, मुझे ऐसे वर्ल्ड में नहीं जीना, ठीक है भाई। नहीं, पर वो सीखेगा ना धीरे धीरे, दोबारा उसे खड़ा तो होना पड़ेगा, ठीक है, उसे सीखना पड़ेगा कि ठीक है मुझे कोप अप भी करना है, लॉस तो मैंने सीख लिया, अब मैं कोप अप करना भी सीखूंगा, ठीक है बच्चों। तो ये इसकी थीम थी, ये इसकी समरी थी। साथ ही साथ हम लोग इसका राइमिंग स्कीम भी देख लेते हैं। बच्चों इसमें कोई राइमिंग स्कीम है ही नहीं, ये ब्लैंक वर्स में है। ब्लैंक वर्स होता है बच्चों जिसमें अनराइम्ड लाइंस होती हैं, लाइंस में कोई राइमिंग नहीं होती है, कोई भी राइमिंग नहीं है, ठीक है। तो ये एक ब्लैंक वर्स है।
दूसरा पोएटिक डिवाइसेस बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। पोएटिक डिवाइसेस यहाँ पर सिंबलिज्म है। The ball symbolises the things we love. Ball symbolise करती है हमारी सभी चीज़ों को जिन्हें हम लोग प्यार करते हैं, ठीक है, प्यार करते हैं बहुत सारी चीज़ों को और वो सब चीज़ें खो जाती है, तो ये बॉल उसे रिप्रेजेंट कर रही है। रिपीटेशन है यहाँ पर व्हाट व्हाट और बॉल्स बॉल्स, यहाँ पर व्हाट व्हाट मैं, अ, जो है वो रिपीट हो रहा है, बॉल्स और बॉल्स रिपीट हो रहा है। बाइज अ बॉल बैक में एलिट्रेशन है। एलिट्रेशन मैंने आपको बताया है बच्चों, एलिट्रेशन का मतलब होता है repetition of consonant sound. Consonant sound जब रिपीट हो रही होती है तो यहाँ पर बी बी और बी रिपीट हो रहा है, स्टार्टिंग में है ना बी बी बी, एलिट्रेशन इसी को हम लोग कहते हैं। और भी यहाँ पर पोइटिक डिवाइसेस हैं, यहाँ पर एक और पोइटिक डिवाइस है दैट इज पर्सोनिफिकेशन, ठीक है। पर्सोनिफिकेशन फटाफट से देख लेते हैं। पर्सोनिफिकेशन क्या है बच्चों? पर्सोनिफिकेशन है, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, merrily bouncing down the street, कि वो बड़ी खुशी से कूद रही है। बॉल को यहाँ पर बच्चों पर्सोनिफाई किया है, इसमें लिखा है बॉल खुशी से कूद रही है, टप्पे खा रही है। बॉल क्या कूद सकती है, टप्पे खा सकती है? तो यहाँ बॉल का व्यक्तिकरण किया गया है, उसे पर्सोनिफाई, पर्सोनिफिकेशन पता है ना, पर्सन, ठीक है, पर्सन यानी व्यक्तिकरण, ठीक है, यानी कि हमने बॉल को एक ह्यूमन कैपेबिलिटीज दे दी हैं, जैसे ह्यूमन जो है वो खुशी खुशी कूद सकते हैं, बॉल तो नहीं कूद सकती है, तो बॉल यहाँ पर क्या है, पर्सोनिफाइड है। मेटाफर है यहाँ पर, मेटाफर क्या है, बॉल इज अ मेटाफर। यहाँ पर बॉल सबसे बड़ा मेटाफर है। मेटाफर किस चीज का है? Metaphor of childhood days, of the things that we love. Ball जो है उसका मेटाफर यहाँ पर है। तो पूरा का पूरा ये पोएम जो है दैट इज ऑल मेटाफोरिकल, पता है ना, इसका मेटाफोरिकल मीनिंग है, सिंबलिक मीनिंग है, और सारे के सारे बॉल्स जो हैं ये उसे रिप्रेजेंट जो है वो कर रहा है, ठीक है। आई होप आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है, इसके पीछे का मीनिंग आपको समझ में आया होगा। और एट दी एंड आपको एक चीज़ और इसकी समझनी है, वो है इसकी कंक्लूजन। इस पोएम में हम लोग कंक्लूड क्या करते हैं? हम लोग ये कंक्लूड करते हैं सबसे पहले कि एक होता है लॉस, सबसे पहले लॉस होता है, लॉस के बाद ग्रोइंग अप, फिर आप क्या करते हो, धीरे धीरे आप बड़े होते हो, बड़े होते हो यानी कि आप सीख रहे हो, ये बड़ा होना ही है। अगर आप लॉस को बियर करना सीख रहे हो इसका मतलब आप ग्रोइंग अप कर रहे हो, आप कोप अप कर रहे हो। और तीसरा फिर होता है आपका ट्रांसफॉर्मेशन, फिर आप पूरी की पूरे बदल जाते हो, आप भूल जाते हो आपके साथ क्या हुआ, और आप लाइफ में क्या करते हो, मूव ऑन। लाइफ में मूव ऑन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मूव ऑन पता है ना कि आगे बढ़ना बहुत जरूरी है, पीछे मुड़कर मत देखो, जो हो गया सो हो गया, चलो अब आगे, ठीक है, खो गया सो खो गया, चलिए आगे चलते हैं और लाइफ को ऐसे ही कंटिन्यू करते हैं। और आई होप आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आ गई। इसके पोएटिक डिवाइसेस, इसका मेटाफोरिक और सिंबॉलिक मीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पीछे की जो थ्योरी है, जो एपिस्टेमोलॉजी है, वो आपको समझनी बहुत ज़रूरी है। Thank you so much for this lovely session बच्चों, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में। Till then thank you so much, Bye bye.